हेलो गाइस, आज हम एक princess cut deep neck blouse की cutting करना सीखेंगे। वेरी डीप है ये, आप देखो किस तरह का इमेज है उस तरह का हम cutting करेंगे बहुत ही आसान तरीके से। इस तरह का cutting करना आसान नहीं होता है, बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि नेक एकदम टाइट किस तरह बैठेगा वो आज हम सीखेंगे। तो मैं आपको इस video में cutting करके दिखाऊंगा कि ये वी नेक ज़्यादा डीप है फ्रंट का, तो किस तरह से बिठा ताकि अच्छी तरह से बैठे, ज़रा भी झोल ना मारे, ज़रा भी लूज ना हो। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे और सीधा मार्किंग करेंगे हम यहाँ पे, यहीं से लेंथ और डार्ट पॉइंट वगैरह लेंगे। तो जिस तरह से हम लेते हैं हमेशा उस तरह से लेंगे। तो देखिए किस तरह से लेना है, इस बार मैं अलग cutting करके दिखाने जा रहा हूँ। तो आप देखो किस तरह से मैं कर रहा हूँ। ये सीखना इतना आसान नहीं है, ये वही लोग सीख सकते हैं जो पहले से इस काम को जानते हैं। ये जो भी बिगनर है वो नहीं कर पाएंगे इसको, तो इसलिए उन लोग के लिए ये वीडियो नहीं है। तो आप लोग देखो किस तरह करना है, ठीक है। तो इस तरह से बेसिक नहीं है ये, ये थोड़ा डिफ़िकल्ट वाला है। तो इस तरह से मैंने डार्ट पॉइंट का निशान लगाया, लेंथ को मैंने दो इंच माइनस करके यहाँ पे लगा लिया, यानी फोर्टीन पे लगा लिया, यानी ये डेढ़ इंच माइनस पे है। तो उस हिसाब से कर रहा हूँ, आधा इंच और भी माइनस हो जाता है ये, क्योंकि बेल्ट इसमें हम अलग से cutting करेंगे। तो पहले मैं ऊपर का पार्ट दिखा रहा हूँ कि बिना बेल्ट का भी बनाना हो तो आप इस तरह से यहीं पे ख़त्म करके बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और बेल्ट अलग से cutting करके दिखाऊंगा कि इसमें किस तरह अटैच किया जाता है। तो जो भी शॉप वगैरह चलाते हैं उनके लिए खास करके ये वीडियो है कि उनके पास इस तरह का कभी आता है तो इस तरह कर सकते हैं। तो डार्ट पॉइंट का सेंटर हम निकाल रहे हैं। तो इस तरह से हम अगर काउंट करेंगे तो अगर फोर्टी चेस्ट है तो इसको टेन से डिवाइड करेंगे तो फोर इंच होता है, लेकिन मैंने ढाई इंच पे लगाया है। और यहाँ पे देखो मैं और माइनस करके दो इंच पे लगा रहा हूँ। ये क्यों लगा रहा हूँ कि आपको अभी पता चल जाएगा क्यों लगा रहा हूँ ये, इसीलिए मैं बोला बहुत डिफिकल्ट है। इस तरह का Designer blouse जो होते हैं वो फार्मूले से नहीं कटते हैं, ये टेक्निक से कटते हैं, जुगाड़ से ही कटते हैं। इसलिए जो है मैं इसका फार्मूला आपको इसमें अच्छी तरह से नहीं बता पाऊंगा किस तरह कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी जो कर रहा हूँ इसको आप देखो और इसको कॉपी करके और ट्राई करके देख लो बराबर बैठता है या नहीं। तो देखिए मैंने एक निशान यहाँ लगाया, यहाँ पे क्रॉस निकाल लगा रहा हूँ, यहाँ पे एक हमको डाट देना है, यानी यहाँ पे छोटा सा टक्स मारना है, इसको चोर डाट बोलते हैं। ये दिखाई नहीं देता है, ये इसमें जो मॉडल ने पहना है इसके अंदर है, आप लोग को दिखता नहीं होगा, लेकिन इस तरह का होता है तभी ये फिटिंग आता है। बिना डाट का ये अच्छी तरह से बैठेगा ही नहीं। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ आज जो है एकदम अंदर की बात मैं बता रहा हूँ कि किस तरह से लोग कर, करते हैं और किस तरह बनाते हैं। तो इस तरह का बनाने से एकदम परफेक्ट आ जाएगा। तो इस तरह से देखिए मैं यहाँ पे पौने सात के करीब उतार रहा हूँ। अब ये आर्मोल का मैंने डाउन उतारा है कि कितने नीचे उतारना है। अभी देखो मेरा cutting करने का तरीका, आप देखोगे तो खुद ही हैरत में पड़ जाओगे कि किस तरह का cutting है। तो बहुत से कटिंगें हैं मेरे पास ऐसे हैं कि आप लोग समझ ही नहीं पाते होंगे, क्योंकि ये अलग अलग तरीके से मैं cutting करता हूँ। इसको जुगाड़ समझो या टेक्निक समझो, जो भी समझना है समझो। तो इस तरीके से देखिए नाइन इंच पे मैंने निशान लगाया, अपर चेस्ट हमारा नाइन इंच है।
ये और भी कम लगा सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा ज़्यादा लगा रहा हूँ ताकि हम बाद में इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो इंच का निशान लगाया और इस तरह से यहाँ पे शेप देना है आर्मोल का। तो आप आर्मोल का शेप यहाँ पे निशान लगा के दो या ऐसे ही दे दो। तो इस तरह से मैं एक अंदाजे से लगा रहा हूँ कि हमारा शेप यहीं पे आएगा, इससे भी ऊपर नीचे आप कर सकते हो। तो ये आर्मोल देखो मैं कहाँ से ले रहा हूँ, दो इंच से, यानी कि यहाँ पे नेक का मैंने कोई भी मार्किंग नहीं किया है, कोई भी ड्राइंग नहीं किया है। और यहाँ पे मैं सीधा डेढ़ इंच का डाट लूँगा, तो डेढ़ इंच का डाट लेंगे तो एकदम अच्छी तरह से चिपक के बैठेगा। अब यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे लिया, जितना लेंथ उधर है उतना ही लेंथ हम इधर ले लेंगे, यानी जब डाट को हम क्लोज करेंगे तो ये अच्छी तरह से बैठ जाएगा। तो जो जानकार हैं इस चीज़ को जानते हैं, इस कटिंग को जानते हैं, मतलब इस तरह का ब्लाउज बनाना चाहते हैं, उनके लिए ये कटिंग है, ये बिगनर्स लोग के लिए नहीं है। बिगनर तो बिल्कुल इसमें कुछ समझ ही नहीं पाएंगे। तो इस तरह से मैंने कट दिया है और प्रिंसेस कट का दिया है। बेसिक ब्लाउज अगर आप लोग को सीखना है, जानना है तो उसके लिए भी मैं वीडियो बना सकता हूँ, लेकिन मैं पहले से ही थोड़ा अलग वीडियो बनाता हूँ, इसीलिए बिगनर वालों का वीडियो नहीं बना रहा हूँ। जब भी मैं बनाऊँगा तो उसको क्लासेस वगैरह चालू करेंगे, उसी में मैं बताऊँगा, ठीक है। तो इस तरह का देखिए मैंने तीन इंच का डाट नीचे भी निकाला है और डेढ़ इंच का मैंने वहाँ निकाला है, इसलिए कि हमको अपर चेस्ट में और चेस्ट में चार इंच का फ़र्क है। तो इस तरह से हम करके और शेप दे देंगे प्रिंसेस कट का। तो प्रिंसेस कट का शेप अच्छी तरह देना है ताकि वहाँ पे सेंटर पे कोई पॉइंट वगैरह ना निकले, एकदम बराबर राउंड रहे, राउंडिंग का बराबर ध्यान देना है। इस तरह से हम क्या करेंगे, दोनों देखो चेस्ट के जहाँ हमारा बेल्ट लगा हुआ वहाँ पे गैप है दोनों साइड के पैनल में, तो उसको हम उस तरह से गैप को इस तरह से माइनस करके निशान लगाएंगे और इस तरह से घुमा के हम आगे बढ़ा के निशान लगा के जो भी माइनस किया हमने वहाँ पे लेके थर्टी टू हमारा वेस्ट है, तो यहाँ पे थर्टी फोर के हिसाब से लगाना है या थर्टी थ्री के, क्योंकि ये हमारा जो है बेल्ट जो है लगाने के नीचे का वेस्ट बराबर होता है, ऊपर जाके थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। और यहाँ मैंने सीधा मार्किंग किया था, इससे आधा इंच के नीचे हम निशान लगा लेंगे, इसीलिए मैंने ये लाइन को बड़ा किया था। और इस तरह से मिला के और यहाँ पे वेस्ट जो भी है हम इस तरह से मार्किंग कर लेंगे, जो भी हमारा है वो थर्टी फोर के हिसाब से कर लेंगे, यानी दो इंच बढ़ा के, क्योंकि हम नीचे जाएंगे तो वेस्ट थर्टी टू है तो थर्टी टू पे बराबर आ जाएगा। एक गलती मैंने यहाँ कर दी, आप लोग पकड़ो मैंने क्या गलती किया है। तो एक गलती हो गई है मेरे से, मैं अभी बाद में आपको बताता हूँ, जब तक आप लोग सोचो कि मैंने इसमें क्या गलती किया है। गलती कर दिया है मैंने, अब आप पकड़ो कहाँ गलती मैंने किया है। तो इस तरह से करके आगे बढ़ के मैं बताने वाला हूँ, लेकिन आप लोग सोचो जब तक कि मैं गलती कहाँ किया हूँ। देखो वहाँ पे डाट हम क्लोज करेंगे तो इस तरीके से हम कटिंग कर लेंगे पहले, कटिंग करके आपको बता रहे हैं कि किस तरह से ये दिखता है, किस तरह से शेप आता है। तो ये हमारा नेक बिल्कुल खड़े में आएगा, खड़ा मतलब कि एकदम हमारा स्ट्रेट पार्ट होता है कपड़े का, वहाँ आएगा। तो ये बिल्कुल ही टाइट रहेगा, बिल्कुल बेहतरीन रहेगा। ये क्रॉस कटिंग भी का मैंने कटिंग नहीं किया है, बिल्कुल स्ट्रेट करके कटिंग किया है। तो पहला काम ये है कि स्ट्रेट कटिंग करेंगे तो ये परफेक्ट एकदम अच्छी तरह से दिखता है और ब्लाउज़ का पार्ट भी थोड़ा क्रॉस में बैठता है। तो इस तरीके से एकदम बेहतरीन फिटिंग इसका आता है। तो जिसको ये चीज़ आता है उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, जिनको ये चीज़ समझ में नहीं आता है वो इस चीज़ को समझ के लो कि किस तरह से कटिंग होता है, ठीक है। तो ये कटिंग करने का तरीका मेरा बिल्कुल अलग है, डिफरेंट है। जो भी डिज़ाइनर कितना भी ख़तरनाक डिज़ाइन हो, मैं कटिंग करके आपको दिखा सकता हूँ और इस तरह करता ही हूँ, आप लोगों ने तो देखा ही है। तो बेसिक अगर सीखना है या जो भी है, तो मेरा काम थोड़ा अलग है। तो उस हिसाब से किसी भाई ने मुझे बोला, पूछा था कि आपका चैनल ज़्यादा ग्रो नहीं कर रहा है, तो मैं इसीलिए बोला कि भाई ये काम देखने वाले बहुत कम हैं। इस तरह का जो बेसिक फर्में हैं वो लोग ज़्यादा देखते हैं, तो जो इस पर वीडियो बनाता है उसका ज़्यादा चलता है। मेरा क्या बेसिक नहीं ज़्यादा होकर डिज़ाइनर ज़्यादा होता है, इसीलिए मैं इस तरह का जो मैं कटिंग कर रहा हूँ इसको देखने वाले, समझने वालों की तादाद बहुत कम है, लेकिन जो ये चीज़ सीख लेगा उसके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। तो मुझे कमेंट अच्छे अच्छे आते हैं, ऐसा नहीं है कि हाँ मेरा वीडियो कोई नहीं देखता है, देखते हैं, बहुत लोग देखते हैं, बहुत लोगों को पसंद है। तो मैंने बोला कि क्या गलती किया था, तो देखो मैं बता रहा हूँ, यहाँ डाट मैंने वो सेंटर पार्ट का और इसका मैंने नाप के मेजर नहीं किया था, यहीं पे गलती की थी। तो इस तरह से आपसे कभी गलती हो जाए तो इस तरह से सुधार लिया करो, ठीक है। अब देखो ये बराबर आ जाएगा। तो ये चीज़ ज़रूरी था, मैं भूल गया था वहाँ पे, तो इसीलिए मैं बोला कि आप लोग पकड़ो कि मैंने कहाँ गलती किया है। तो इस तरह गलतियों से ही आदमी सीखता है। तो गलती करने के बाद में अगर आपसे भी होता है तो उसको सुधार लिया करो किस तरह किया जाता है। इस तरह से मैंने शेप दे दिया प्रिंसेस कट का, तो ये बराबर हो गया। अब हम डाट को यहाँ का क्लोज करेंगे, इसको चोर डाट बोलते हैं। चोर डाट इसलिए होता है कि किसी को दिखाई नहीं देता है, इतना छोटा होता है कि किसी को पता ही नहीं चलता है। इस तरह से क्लोज करके हम इसको स्ट्रेट कर लेंगे। तो देखिए पहले हम दूसरे डिजाइनों में ऊपर से हम करते हैं, इसमें नीचे से करेंगे, तो इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा नेक हमारा। तो देखिए कितना बेहतरीन ये टाइट पफ्स भी बनेगा यहाँ पे बढ़िया सा। तो इस तरह से सारे ये मिला के एकदम बेहतरीन ब्लाउज फिटिंग वाले बन जाते हैं। तो ये तरीका है कटिंग करने का। तरीके बहुत अलग अलग हैं, बहुत ही तरीके हैं एक ब्लाउज़ को कटिंग करने का, सब अपने अपने तरीके से बताते हैं। और यहाँ पे शोल्डर मैंने देखो सीधा ही रखा है, ज़रा भी उसने नहीं रखा है। सब अपने अपने तरीके से बताते हैं, सबका अपना अपना हिसाब है, लेकिन सब वही काम करते हैं जो सभी करते हैं, वो कटिंग करके सिलाई करना और कस्टमर को फिटिंग देना, यही सबका काम है। बाकी इससे बढ़ के कोई क्या देगा और क्या बताएगा। कुछ लोग इसको बोलते हैं कि जुगाड़ वाला कटिंग है, ऐसा जुगाड़ नहीं है, यही तो दिमाग है, यही तो टेक्निक है जो आप किसी भी तरीके से घुमा के किसी भी तरीके से आप कर दो, वही कला है। कला है, नॉर्मल तो सभी जानते हैं कि नॉर्मल ब्लाउजें जो हैं वो नॉर्मल सभी कटिंग करते हैं, नॉर्मल सबको आता है, लगभग आता है, कहीं भी आप सीखने जाओगे वो नॉर्मली सिखाएंगे। ये जो मैं कटिंग बता रहा हूँ वो आपको कोई नहीं सिखाएगा। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इस तरह का कटिंग अगर आप लोग को सीखना है तो मेरे चैनल को फॉलो करके और सब्सक्राइब करके आप लोग सीखो मैं तो अभी कुछ भी नहीं है, शुरुआत है, बहुत आगे तक मैं बता बताने वाला हूँ। मेरे पास तो कुछ भी आप कटिंग करा लो, कुछ भी बोलो, कुछ भी कटिंग करूँगा। ले लेडीज़ है, जेंट्स है, बच्चे हैं, बच्चियाँ हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, एक साल से लेके अस्सी साल तक के बच्चों का मैं बना दूंगा, उसमें मुझे कुछ दिक्कत ही नहीं होता है ज़रा भी। तो इसमें फिटिंग का भी मेरे में कोई इशू नहीं आएगा। हाँ, किसी का कुछ शोल्डर वगैरह का प्रॉब्लम है, मेरे को एक कमेंट आया था तो उन्होंने बोला कि शोल्डर मेरा गिरता है, तो उसका एक सीधा सा रास्ता है कि शोल्डर थोड़ा दबा के और स्लीव्स पहले खोल दो और शोल्डर थोड़ा दबा के और आर्मोल थोड़ा उतार के फिर से स्लीव चढ़ा दो, ऑटोमेटिक वो बैठ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। हो सकता है कि डार्ट पॉइंट आपने मेजरमेंट बराबर नहीं लिया, डार्ट पॉइंट का एरिया बड़ा होगा या और भी कोई हो सकता है। अभी अभी थोड़ी देर पहले मेरे पास एक फ़ोटो आया था, बोल रहे कि आर्मोल में वो झोल आ रहा है, मतलब आर्मोल बैठ नहीं रहा है, तो आर्मोल में उन्होंने डार्ट ही नहीं लगाया था। तो डार्ट नहीं लगाएंगे और शेप अच्छी तरह से कटिंग नहीं करेंगे तो तो आएगा ही, वो तो कटिंग के ऊपर ही होता है। कटिंग अगर परफेक्ट है तो आप आड़ा टेढ़ा भी सी दोगे तो बराबर ही आता है। और जो भी अल्टर होता है एक बार अल्टर करके उसके बाद में दूसरा जब आप कटिंग करोगे तो उसको सुधार लिया करो कि किस तरह करेंगे तो वो हमारा नहीं आएगा। तो इससे ही सीखा जाता है, अपने काम से ही खुद आप सीखो तो ज़्यादा अच्छा सीखोगे। दूसरे के बताने पे जाओगे तो सब अलग अलग बताते हैं, मैं जो बता रहा हूँ अलग है, दूसरा कोई बता रहा अलग है। तो आप अपना दिमाग लगा के जब करोगे तो अच्छी तरह सीख लोगे। थोड़ा आइडिया लिया करो, बाकी अपने हिसाब से किया करो जो भी है, तो परफेक्ट आ जाता है। अगर बिल्कुल बिगनर हो तो आपको दिक्कत ज़्यादा हो सकती है, लेकिन जो जानकार है उनको दिक्कत नहीं होती है, वो अपना निकाल लेते होंगे रास्ता कि मैं क्या करूँगा तो अच्छी तरह से ये बैठ जाएगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने बैक का कटिंग कर लिया है, मतलब मार्किंग करके अब कटिंग कर रहा हूँ। तो इस तरह से मैंने बढ़ा लिया है और बेल्ट इसमें भी हम लगाएंगे, बैग में भी अलग से। तो ये बैग में भी बैग लगे, बेल्ट लगेगा और फ्रंट में भी। तो इस तरह से करेंगे तो ये बराबर हो जाएगा। आपको यहाँ भी ख़त्म भी कर सकते हो, आपको शॉर्ट ब्लाउज इससे इस तरह पहनना है तो आप शॉर्ट भी पहन सकते हो। अब बेल्ट के साथ में ये देखिए इमेज में है तो उस हिसाब से मैं बेल्ट कटिंग करके आपको दिखाऊंगा कि बैक फ्रंट में भी बेल्ट लगाना है आपको। तो इस तरह से बराबर हो जाएगा। इस तरह डाट का हम कट कटिंग करके इस तरह से मीटो मीट करके क्लोज करके हम कर लेंगे। तो ये बैक भी सीधा करना ज़रूरी है, तभी अच्छी तरह से आता है। तो ये मेरा बेसिक काम नहीं है, ये थोड़ा अलग लेवल का काम है, मैं अलग लेवल का काम करता हूँ। और बेसिक वाला है वो भी कटिंग कर सकते हैं, कोई भी कर सकता है, जो डिजाइनर कर सकता है वो कुछ भी कर सकता है, लेकिन जो बेसिक ही सीखे हैं वो कभी डिजाइनर पे नहीं जा सकते, वो इस तरह का डिजाइनर नहीं सीख पाते। तो आप लोग को मैं डिजाइनर कटिंग सिखाता हूँ, इस तरह का आपको सीखने का शौक है तो मेरे ही चैनल पे आप लोग को मिलेगा, बाकी चैनलों पे मिलेगा बेसिक मिलेगा। बेसिक तो लगभग सबको ही आता है, सबको ही सिखाता है, लेकिन मैं थोड़ा हटके सिखाने वाला हूँ और हटके सिखाता हूँ। बेसिक भी मैं बना सकता हूँ, जब मेरे लिए डिजाइनर कुछ नहीं है तो ये बेसिक क्या चीज़ है, तो इसलिए मैं उस पर नहीं जाता हूँ कि जो सभी कर रहे हैं वो मुझे नहीं करना है। मुझे तो आप लोग को एक अच्छा काम सिखाना है, डिज़ाइनर काम सिखाना है, ताकि आप लोग की पहचान एक डिज़ाइनर मास्टर के तौर पे हो, ऐसा नॉर्मल टेलर के नाम पे ना हो। आप लोग इस तरह का ब्लाउज़ देख के तो चकरा जाते होंगे कि कैसे कटिंग होता है, कैसे करते होंगे, कौन बहुत बड़े बड़े मास्टर होंगे, बहुत बड़े बड़े डिज़ाइनर हैं, बहुत चार्ज करते हैं, उन्हीं लोग कर सकते हैं, हम लोग नहीं कर सकते।
लेकिन आप लोग का ये गलतफहमी दूर करने के लिए मैं इस तरह से बनाता हूँ कि आप लोग भी कर सकते हो, इसलिए मैं ये सिखाता हूँ। तो इस तरह से आप लोग करिए। देखिए मैंने दो इंच का बेल्ट इस तरह ब्रॉड लिया था और इस तरह से करके मैं कटिंग कर ले रहा हूँ, ताकि इसको थोड़ा राउंड करके मैंने लिया था, आधा इंच राउंड लिया था। तो इस तरह राउंड लेंगे तो ही अच्छी तरह से देखो मॉडल के वेस्ट पे किस तरह चिपक के बैठा है, इस तरह बैठेगा। और दोनों तरफ बेल्ट में इस तरह का गैपिंग दिखता है, तो आप स्टिचिंग से इस तरह का कर सकते हो। अगर मेरा ये कटिंग पसंद आता है, मेरा ये कटिंग करने का तरीका, ये आइडिया, तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर ज़रूर करो। तो इस तरह का कटिंग मैं हमेशा बताता रहूँगा, जितना भी डिफ़िकल्ट हो वो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा। मैं आसानी से कटिंग करके आप लोग को सिखा सकता हूँ। और मैं क्लासेस चालू करने वाला हूँ, वो करूँगा, लेकिन उसमें मैं बेसिक से लेके पूरा एडवांस तक लेके जाऊँगा। तो इस तरह का सिखाऊंगा कि ये बेसिक पर में तो मैं एक घंटे में सिखा दूं, कोई मेरे सामने इस तरह से कोई आके खड़ा रहे तो, तो उस तरह से मैं कर दूं। मेरे को तो इतना वो है कि मैं ऐसे बता दूं, इस तरीके से समझा दूं कि आप लोग तो खुद ही चौंक जाओगे कि कैसे आपने बताया कि इतने जल्दी मुझे आ गया। तो मुझे सिखाने का तरीका बहुत अच्छी तरह से आता है, किस तरह सिखाया जाता है। लेकिन आप लोग को मैं डिज़ाइनर सिखा रहा हूँ, आप लोग डिज़ाइनर सीखो। हम हम जो है बिगनर लोग को सिखाएंगे, बाद में जब क्लासेस चालू करेंगे तो उनको भी सिखाएंगे और उनको रिजल्ट ऐसा देंगे कि वो लोग भी चौंक जाएंगे। ठीक है, तो इस तरह का मेरा काम है, इस तरह का मेरा काम करने का तरीका है। मैं बेसिक ब्लाउज़ है इस तरह का नहीं कटिंग करता हूँ, तो इसलिए मेरा चैनल नहीं चलता है ज़्यादा। तो ना चले मेरा सिलो चले, लेकिन बहुत लंबा जाने वाला है। तो ऐसा नहीं है कि जिसका चैनल चल गया वही सबसे बड़ा मास्टर है, वही सबसे अच्छा सिखा रहा है या अच्छा उसको आता है, ऐसा कुछ नहीं है। आपको पता होगा कि जापान का माल कम बिकता है और चाइना का ज़्यादा बिकता है, तो ऐसा भी होता है, सब लख लख की बात होती है। तो इस तरह का मत सोचिए आप लोग। तो चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।